Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको इस तरह के embroidery स्वेटर में किस तरह से करते हैं वो बताऊंगी। ये कुछ इस तरह से मैंने पहले बनाए हुए हैं। इसमें आप क्रॉस भी बना सकते हैं या इस तरह का फ्लावर भी बना सकते हैं। ज़्यादातर ऐसे जाली बना के फिर उसके अंदर embroidery करें तो वो बहुत प्यारा लगता है। ये स्वेटर बनाए हुए हैं, इसमें भी ये फ्लावर का डिज़ाइन बनाया हुआ है और एक ये स्वेटर है, इसमें भी इस तरह का डिज़ाइन बनाया हुआ है नीडल से। आप प्लेन बनाने के बाद इस तरह का डिज़ाइन बना सकते हो। तो अभी मैं इस तरह का फ्लावर किस तरह से बनाते हैं वो बताऊंगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं। जैसे ये फ्रॉक है, इसके सेंटर में मुझे बनाना है तो ये वाइट कलर लगाया हुआ है इसके डिज़ाइन में। तो यहाँ पे सेंटर में हमें फ्लावर बनाना है एक। आप चाहो तो एक या दो तीन जितने जैसे बनाने हैं, आपको डिज़ाइन अच्छा लगता है आप बना सकते हो। तो सबसे पहले हमने सेंटर में इस तरह से नीडल को लगा लिया, धागा धागे में अच्छे से एक गांठ लगा लिया इस तरह से। सेंटर में फ्लावर बनाना है हमें। इसके बाद हम जैसे सेंटर में धागा निकाला हुआ, यहाँ से हम नीडल को डालेंगे और उससे थोड़ा आगे नीडल को इस तरह से लगाएंगे और जो धागा है उसको इस तरह से धागे के बीच में से नीडल को निकाल देंगे। फिर जहाँ से हमने धागे को निकाला हुआ है और जो धागा सर्कल करके आया हुआ है उसके नीचे से हम नीडल को इस तरह से डालेंगे यहाँ से, और फिर बीच में जहाँ पे हमने पहले नीडल को डाला था वहाँ से निकाल लेंगे इस तरह से। अब इसके अपोजिट साइड में भी हम इसी तरह से नीडल को डाला, फिर धागे को इस तरह से क्रॉस करके नीडल को निकाल लेंगे। अब इस धागे के दूसरी साइड से हम नीडल को इस तरह से सेंटर में ही निकालेंगे फिर से इस तरह से। अब यहाँ पे भी हम इसी तरह से डालेंगे और धागे को इस तरह से लपेटेंगे नीडल में और निकाल लेंगे। फिर इसके धागे के आगे से हम नीडल को इस, इस तरह से डालेंगे सिक्योर करने के लिए और सेंटर में ही निकालेंगे फिर से नीडल को इस तरह से। अब यहाँ पे फिर से इसी तरह से करेंगे, नीडल को इस तरह से धागे को ऊपर से लेके आए और इस तरह से, तो ये हमारा हाफ फ्लावर जो है वो बन गया है। फिर से सेंटर में नीडल को निकाला हमने और यहाँ से सेंटर से ही फिर से नीडल को डालेंगे और थोड़ा सा आगे। आप चाहो तो पहले पेंसिल से थोड़ा निशान भी लगा सकते हो, अगर इस तरह से पता ना चले कि कहाँ पे हमने बनाना है तो पहले आप इस तरह से कर सकते हो कि पेंसिल से अच्छे से सेट निशान लगा लो कि कितने फ्लावर्स में कितने वो बनाने हैं हमने पेटल्स। तो उसी तरह से फिर सेंटर से इस तरह से नीडल को डालेंगे थोड़ा सा आगे और धागे को नीडल में इस तरह से करेंगे और निकाल लेंगे। फिर इसके पीछे से, धागे के पीछे से हम नीडल को डालेंगे और सेंटर में इस तरह से। तो इस तरह से ये हमारा फ्लावर जो है बन गया। आप इसमें चाहो तो तीन फ्लावर भी बना सकते हैं, इसके थोड़ा दोनों साइड से थोड़ा सा गैप दे दे के। तो इस तरह से मैंने ये बना लिया है। अब हमें इसकी लीव्स बनानी है।
लीव्स बनाने के लिए सबसे पहले हम ग्रीन कलर का धागा ले लेंगे इस तरह से। अब इसको सेंटर में निकाला और इस नीडल में इस तरह से थ्री टाइम्स हमने रोटेट किया। फिर इसको वन सेंटर में से थोड़ा अलग से जहाँ से हमने धागे को पहले ऊपर निकाला है वहीं से थोड़ा सा साइड से धागे को इस तरह से निकाल लेंगे। इस तरह से। ये धागा थोड़ा लाइट है तो इतना पता नहीं चल रहा है। फिर यहाँ से जहाँ से हमने इसकी लीव्स और वो बनाने वहाँ पे हम इस तरह से थोड़े थोड़े गैप में निडल से इस तरह से एक सीधी स्ट्रेट लाइन बना लेंगे। इस तरह से ये हमने बना लिया। अब दोनों साइड हम इसके लीव्स बनाएँगे तो जहाँ पे लीव्स बनानी है पहले निडल को वहाँ ले जाएँगे, फिर वहाँ से जैसे हमने फ्लावर की पेटल्स बनाई थी उसी तरह से हम इसको इस तरह से धागे को लपेट के निकाल लेंगे और वहीं आगे से फिर से हम निडल को सेंटर में पीछे लेके आएँगे जहाँ पे हमें दूसरी लीव्स बनानी है। तो दूसरी साइड से भी हम इसी तरह से करेंगे इस तरह से, और यहाँ पीछे से इसको सिक्योर करते हुए निडल को पीछे ले, धागे को पीछे ले जाएंगे और अच्छे से गांठ लगा के ये हमारा फ्लावर जो है वो बन के तैयार हो गया है। इसको इस तरह से आप साइडों में जाली बना के बनाते तो ये बहुत ही प्यारा लगता है। इस तरह के और डिज़ाइन भी आप बना सकते हैं और इसी तरह से अगर और कोई डिज़ाइन आप देखना चाहते हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को इसी तरह के और डिज़ाइंस देखने के लिए सब्सक्राइब करें। Thank you.